पहला मुंबई पुणे अध्योगिक प्रदेश इस अध्योगिक प्रदेश में नाशिक से शोलापूर के मध्य मुंबई, ठाडे, पुणे, नाशिक, शोलापूर, कोलाबा, एहमदनगर, सतारा, सांगली और जलगाउं जिली आते हैं यहां और द्योगिक विकास बहुत तेजी से हो रहा है हमें मालुम है कि मुंबई, भारत की व्यवसाईक राजधानी है तथा देश का बड़ा बंदरगा भी है इसे एशिया के सबसे बड़े वस्द रुद्योग प्रदेश के रूप में भी जाना जाता है इस प्रदेश का विकास 1774 में आरम हुआ और जब अंग्रेजों ने जल पोताश्रय के रूप में इसका चैन किया था इसके विकास के दूसरे चरण 1854 में कवास जी डाबर के द्वारा पहला आधुनिक सूती वस्द बनाने वाला कारखाना लगाया गया ऐसा माना जाता है शीगर ही मुंबई देश का महतपूर्ण सूती कपड़ा उत्पादन केंदर बन गया मुंबई से ठाड़े के बीच पहली रेल लाइन बिची और इसके कारण भी मुंबई तेजी से प्रमुख औध्योगिक प्रदेश बना 1955 में भारत का पहला आणविक उर्जा केंदर मुंबई के निकट ट्रामबे में इस्थापित किया गया इसका उद्देश था विद्दुच्रक्ति उपलब्ध कराना 1961 से 66 अर्था तीसरी पंचवर्षी योजना काल में तारापूर में एशिया का सबसे बड़ा परमाणु घर इस्थापित किया गया रसायन उद्द्द्योग का विकास 1967 से शुरू हो गया मुंबई हाई में 1976 से पेट्रोलियम का उत्पादन शुरू हुआ उपर्युक्त उड्लेखित इन उद्द्योगों के लगने से धीरे धीरे दूसरे कई सारे उद्द्योग भी स्थापित होने लगे अब यहां इंजिनियरिंग के सामान पेट्रोलियम परिशकरण, पेट्रो रसायन, चमडा, प्लास्टिक, दवाईया, उर्वरक, बिजली के सामान, जल्यान, इलक्ट्रोनिक्स, साबुन, वरंसपती तेल, मोटर गाड़ी, गार्मेंट, वस्त्र, टेलिविजन, रफिरिज साइकल यम सॉफ्ट्वेर आधी के अनेक उध्योग स्थापित हो गये हैं। कोलकाता एवं हावडा को इस प्रदेश का हृदैस्थल कहा जाता है, इस संदर्म में हुगली को इस प्रदेश की रिड के रूप में चिन्नित किया गया है। इन केंद्रों में अनेक प्रकार के उध्योग विक्सित हुए हैं। सबसे अधिक जूट उध्योगों का विकास हुआ है। भारत के 70% जूट के सामान इसी प्रदेश में बनाया जाते हैं। ग्यात हो कि भारत विभाजन के बाद पटसन उत्पादक शेत्रों का अधिकांश जो तब पूर्वी पाकिस्तान था। इस समस्या का निराकरण अधिक पटसन पैदा कर किया गया। जूट उध्योग के साथ और भी कई उध्योग हैं। कोलकाता वट टीटागड में कागज तयार किया जाता है। जबकि महीन सूती वस्त्र के 25 कार खाने इसी प्रदेश में है। देश में इंजिनेरिंग उध्योगों का यह सर्वसेष्ट शेत्र माना जाता है। देश का सबसे बड़ा मोटर गाड़िया बनाने का कार खाना हिंद मोटर्स उत्तर पाड़ा में इस सित है। कोलकाता की गार्डन रीच फैक्टरी, नौसैनिक, मचली पकड़ने एवं समान धोने तथा अनिप्रकार के जलियान बनाने में विख्यात है। हल्दिया को देश के सबसे बड़े तेल शोधन केंद्र एवं पेट्रोरसायन केंद्र के रूप में विक्सित किया जा रहा है। झाल